हलो दोस्तों, LearnBasics में बहुत बहुत स्वागत है, मैं हूँ वेश्व तो कभी कभी क्या होता है, जब हम pen drive लगाते हैं computer में और जब उसमें some file copy करने लग जाते हैं, तो वह copy नहीं होती ठीक है, कोई unknown से error दिखा रहा होता है तो इस problem हो कैसे solve करते हैं, तो आज किस वीडियो में यहीं बताने जा रहा हूँ तो अगर आपका भी सेम सवाल है, तो नहीं जाए कर नहीं, वीडियो लास तर देखते रहे हैं तो friends, हाई जानते हैं कैसे इस problem को solve कर सकते हैं तो सबसे पहले चलते हैं, इस PC पे, आपके computer में my computer के नाम से हो सकता है, ठीक है यहाँ पर हमें pen drive ओला icon को लेना है, यह देखिए pen drive को icon शो कर रहा है, अगर आपने pen drive को नाम रखा है सबसे last option आपको properties का दिख रहा है, इस पर click कर दीजे, जब आप इस पर click करेंगे तो small window open हो जाएगी, यहाँ पर हमें tools पर जाना है, ओपर कई सारे option है, general tools hardware, तो हमें tools पर जाना है, tools पर click कर दीजे, उसके बाद देखिए यहाँ पर हमें 2 option दिखा रहा है, तो हमें error checking वाल option लेना है, और यहाँ check box बना हुआ है, इस पर आप click कर दीजे, जब आप इस पर click करेंगे, तो छोटा सा window open होगा, अब यहाँ पर देखिए scan and repair your drive, एक option आपको दे रहा है, अब इस पर जब आप click करेंगे, तो यह आपके जो pen drive है, इसकी scanning शुरू हो जाएगी, ठीक है, यह एक scanning शुरू हो गया, मैं जैसे ही click किया, यहाँ पर दिखा रहा है, अब scanning के बाद इक लिखा, मला आपको show कर रहा है, your drive was successfully scanned, window successfully scanned, the drive no error was found, यानि कि कोई भी error नहीं मिली, अगर कोई error मिलती तो आप उसको repair कर सकते थे, ठीक है, तो इस तरह से आप repair करके, अपने pen drive को अपन झाल, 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 जान ही अजा पर एका बड़ご侣ा, नहीं मिली, या जच हो बाल, दो एका उन से हता ऑनो कर के एक बाल, गाल, उच हो रचल, आप driver को एक है, या, या, जान जी आप है, लिखा, और दोच हो बात भी एक है, या